टोकियो ओलम्पिक 2020 में भारत की जोली में तिसरा मेडल लाउलिना बोर्गोहन ने डाला लाउलिना टोकियो ओलम्पिक 2020 के बॉक्सिंग सेंफाइनल मुकाबले में 59 किलोग्राम बर्ग में मौजुदा 200 चेंपियोंचिप तुर्की की बुसेनाच सुर्मेनली से हार करके ब्र ब्रोंज मेडल अपने नाम किया साथ यसाथ देश का भी नाम रोशन किया और इस प्रकार से भारत के अब तक तीन मेडल आ चुके हैं ओलंपिक खेलों में बॉक्सिंग मुक्यबाजी में पदक जितने वाली भारत के तिसरी मुक्यबाज बनी लौलीना बोर्गोहन दोस्तों बात करते हैं तो यहाँ पर भारत की जो लौलीना है वह तिसरी मुख्यबाज बनी है जो ओलंपिक खेलों में बॉक्सिंग में पदक जितने वाली खिलाड़ी हों से इससे पहले भारत की ओर से बिजंदर सिंग और MC मेरिकॉम ने ओलंपिक खेलों में काई से पदक जीता है तो यह तिसरी मुख्यबाज बन गई है तो इनसे पर जो जीते हैं काई से पदक वो हैं बिजंदर सिंग और MC मेरिकॉम तो इस परकार से यह तिसरी मुख्यबाज बन जो की ओलंपिक में मेडल जितने वाली बात करता हैं लौलिना की लौलिना बोर्गोहेन का जन्म गोलाघाट असम भारत में हुआ है और यह एक भारतिया बोक्सर और ओलंपिक मेडल विनर है तो आपको यह भी जानकर ध्यान रखना है कि इनका जन्म जो हुआ है वह असम के ग वर्ड चेमयंशिप 2018 में ब्रोंज, वड्चेम्पेंशिप 2019 में भी ब्रोंज, साथ चाथ एसेयन चेमपेंशिप 2017 में भी ब्रोंज मेडल जीती हैं लवलिना के बात करते हैं तोकियो ऑलम्पिक 2020 में ब्रोंज मेडल जितने से पहले वर्ल्ड चेम्पियंशिप 2018 में भी ब्रोंज मेडल जिता है सातीसात वर्ल्ड चेम्पियंशिप 2019 में भी इन्हों ने ब्रोंच मेडल अपने नाम किया है और इसके अरावा Union champion 2017 में ब्रोंज मेडल और 2021 Asian Championship में भी ब्रोंज मेडल तो इस परकार हम जानते हैं कि लवलीना जो है अभी तक जितने भी इंटरनेशनल खेल हुए मुख्यपाजी में उन सभी में इन्होंने ब्रोंज मेडल अपने नाम किया है तो यह आपको इतनी सारे जनकरे ध्यान रखना है